जिग्यासा के माध्यम से खुशी, अगर आपको पता ही नहीं है कि आप क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, बस आपको भक्ती बाउ है तो आपके लिए देवता वही रहेंगे, कूल देवता का एक कॉंसेप्ट है, इस तो देवता का एक कॉंसेप्ट है, कूल देवता यानि कि आपके जीन्स के भगवान, जो कि आपके ही किसी क्लैन में जब आप पहले, क्लैन में रोल रहते थे ऐसे सीटीज वगेरा नहीं थी, तो जो भी उस क्लैन में सबसी ज़्याद मास्टरी है उसको एनरजी के उपड़ तो वो किसी फॉर्म को क्रियेट करता था रियालिटी में वो क्ले या फिर मड से भगवान को क्रियेट करते थे आप देखिए कितने सारे हमारे पास देविया हैं उनमें कुछ-कुछ देवी देखते हैं चीना मस्ता को हम देखते हैं उ उस प्रकाश से एक फॉर्म क्रियेट कर दिया उसको कॉंसेक्रेट कर दिया और वो कूल देवता बन गए जितने भी कूल देवता है आप देखना कूल देवता आपको अजीब और गरीब लगेंगे यह कूल देवता एक है जो आपके जीन्स के अंदर है और वो सबसे ख्लो पुए? करवाते हैं जैसे भगवान सी कृष्णा, भगवान सी क्रिश्च्न को लोग आजकल लोग मानते हैं अनको तो वो उनके इस्ट्ष इवता हो गए, वो अपने हिसाब से उनको अपना बगवान मान रहे हैं तो एस्ट्ष इवता, तो खूल देवता तो आपके वही के वही है और इस्ट देवता भी आपके वही के वही रहते हैं लेकिन आपको जब चीजे रियलाइज होना स्टार्ट होती है तब जाकर आप इस्ट देवता को बदलते हैं और 99% लोगों को ये सब चीजे रियलाइज होती नहीं है कि मेरे जो इस्ट देवता है वो अभी तक ठी लेकिन अब मेरे को ये आगे नहीं बढ़ने दे रहा है अब मुझे कहीं और जाना है लेकिन 99% लोगों के लिए इस तो दिवता भी वही रहते हैं पूरी लाइफ अपने काल भेहरव के बार में बात क्यों करी क्योंकि काल भेहरव ही एक ऐसे देव है जो दिव दिवता की बात करें तो काल भेहरव की मदद से ही मैं गुरू तो है और अगर किसी सुपरनेश्रल पावर की बात करें तो वो काल भेहरव है मैंने आप से सवाल पूछा था कि आपको max relatability किस character से feel होती है भारत की संस्कृती के किस character से आपको max relatability आपको खुद के अंदर काल भेहरव महसूस होता है नहीं देखे मैं समझाता हूँ काल भेहरव को अगर आप देखेंगे तो उनका वाहनम कुटा है एकदम basic level पर आकर समझाए कि काल भेहरव है कौन काल भेहरव यानिकी समहारका यानिकी ऐसा देव ऐसे देव जो आपके कर्म को dissolve करने में आपके मदद करता है अगर आपको जाना है self-ladiation के उस stage पर आपका consciousness पूरा peak पे पहुँच जाए अगर उस stage पर जाना है सबसे पहली अगर कोई चीज है तो वो आपके कर्म को आपको साफ करना होगा आपके कर्म को पहचानना होगा आपके कर्म के साथ आपको खेलना होगा और वो चीज जहां से आपको सिखने को मिलती है वो काल भेरव का form है मैं उनको बगवान के तौर पे नहीं मैं उनके form से ज़्यादा resonate करता हूँ उनका form इतना जबजज़स्ट है कि आप क्या ये शिवजी के अफ़तार है कह सकता है अगर हम देखे एक नॉर्मल वे से तो वो सिवजी है लेकिन अगर वैसे देखने जाए योगिक प्रस्पेक्टिव तो वो एक अलग form है सीव एक अलग form है फरक क्या है फरक ये है कि देखो जितने भी देवी देवता हमारे पास है दे आर दे फॉर्म रेप्लिकेशन आफ योई एनरजी समझाता हूं मैं सीव जो है ultimate consciousness पर जब आप पहुँच जाते हैं तो उस समय जिस प्रकार से आपके एनरजी होती है वो सीव है आखे बन करके बैठे रहते हैं ठीक है बोले हैं और जब क्रोध में आ जाते हैं तो क्रोध वाला रूपधारन कर लेता है तो उस लेवल पर जब पहुँच जाओगे तो कौन है सीव है स्टार्टिंग में एक form अगर आपके लिए कोई है तो काल भेरव उसके बाद नटराज उसके बाद दक्सिना मूर्ती दक्सिना मूर्ती यानि की सिव खुद तो इस प्रकार से पुरा form चलता है तो मैं अगर साधना स्टार्ट कर रहा हूँ तो काल भेरव जी मेरे लिए एक form होगा जिससे मैं अपने कर्म को पहले डिजॉल्फ करूँगा वो तमस स्टेज को रिप्रेजन करता है फिर आता है नटराज जो राजसिक स्टेज को रिप्रेजन करता है तो नटराज पर मैं आ गया तो नटराज से मुझे जो material चीज़ है ना उसको साफ करने का मुझा मिलता है नटराज के 64 forms है वो 64 forms में अलग-अलग साधना चीपी हुई है अगर आपको देखना आ गया तो आप समझ पाएंगे वो मूर्ति आपसे बात करेगी बात से मतलब है कि वो आपको कुछ समझाएगी वहाँ से आपका पूरा एक process निकलेगा उसको follow किया आपकी material चीज़ है आपके अंदर से गई now you are on the stage of दक्सिना मूर्ति यानि कि अब आप ultimate guru बन चुके हैं और अब आप दूसरों को initiate कर सकते हैं देखोगे दक्सिना मूर्ति के form को तो उनके चारों और रीसी बैठे है चारों का नाम रीसी सनक है और वो चारों वेदों का ग्यान दे रहे दक्सिना जी लेकिन आखे बन करके दे रहे हैं बिना बोले दे रहे हैं और वो जो रीसी बैठे हुए है वो बस बिना बोले दक् पूचना बड़ा मुस्किल है आपने खागा कि काल बहरव आपके कर्म डिजॉल्व करते हैं प्रैक्टिकल इसका क्या मतलब है अगर किसी ने काल बहरव की पूजा स्टार्ट करी आज तो क्या होने लगता है उनकी जिंदगी में अगर आप काल बहरव की उपासना करने जाओ होगे ना तो जैसे मैं वहान की बात करा था उनका कुट्टा वहान है तो हमको क्या लगता है कि वह कुट्टे पे बैठकर चल भाई तू अब मेरे को यहां से वहां ले जाए इसा करते होंगे नहीं वह बस एक फॉर्म हमें बताया गया है देखो आप अगर 10 लोगों को ये बाकिसे डरेगा बस खड़े रहेंगे ना कुछ नहीं करेंगे तब भी वह डरेगा क्यों कि कुट्टा फील कर पाता है हमसे ज्यादा institutional होते रात को इसी वज़ाश से वह हैं क्योंकि वह फेल कर पाते चीजों को तो आपके जो कर्म है रहे आपकर आकास अब लोगों को वो अच्छे से नहीं बनाओगा और इस वज़ासे कुट्ता उसे फिल कर पाता है और हमारे पास नहीं आता है तो जब आपके पास कुट्ता पास आने लगे उसका मदलेब है कि आपके कर्म साफ हो चुके है इसी वज़ासे काल भेरफ जी का वहन कुट्ता है यानि कि वो एक इसी वज़ासे फॉर्म में वो दिखाया गया उनके हाथ में आपको सर पर देखने को मिलेगा जो डमरू के उपर है तो उस पूरे फॉर्म को समहारका कहा जाता है वो यह दर्सारा है कि आपका जो वो एक सिंबॉलिजम है सिंबल सिंबॉलिजम की आपके कर्म पर्टिकुल लगेगा without any observation गुरू की guidance के बिना तो सायद वो डर जाएगा सायद उसके उपर ट्रॉमा वो ट्रॉमा में चला जाए उसके उपर कुछ ऐसा हो जो नॉर्मल लाइफ हो आई ही ना पाए फिर से तो इस प्रकार से चीज़ें हैं और इसी वज़ा से मैं काल भेरफ से ज़्या परत नहीं होती है मैं बस आखे बन कर दूं सब कुछ हो जाता है तो इसी वज़ा से मेरे लिए काल भेरफ बड़े महत्वपून है और जो मैं रुदराक्स पहनता हूं वो भी काल भेरफ ऐस प्रकास रुदराक्स ही है काल भेरफ का रुदराक्स अगर आपके पास है और अगर आप पहन के चलते हो स्लोली स्लोली इट विल लूज यू अप मतलब क्या प्रैक्टिकली अगर हम बात करें तो देखो संचीता कर्म जो मैंने स्टार्टिंग में समझाया उसको हम कुछ नहीं कर सकते हूं हमारे स्लोट के आएंगे तो हम उस कर्म को साफ कर सकते हैं जैसे कि आप काल भेरफ की उपासना कर रहे हैं कुछ ऐसे मंत्र है कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पस्चियात आप मैं सिंपल वे मैं समझाता हूं पस्चियात आप वड है हिंदी का उसका मतलब ही है मैंने एक्सर करो आखे बंद करके उस पूरे टाइम को फिर से रिलीव करने की कोशिस करो जब आप ऐसा करोगे ना तो आपके निरोलोजिकल पात्वे में वह चीज़ क्लीन हो जाएगी आपके कर्म आपके निरोलोजिकल पात्वे में आपने कुछ किया आपके अंदर एक गिल्ट है वो वो चीज आपने फिर से करी और वो सही करिये क्योंकि निरोलोजिकल पैटर्न सबकॉंसिस माइड को टाइम नहीं पता होता है इक लिए लिएाओं टाइम अब आपका सबकॉंसिस मायंड बिई आँन्ड टाइम है और आप सबकॉंसिस मायंड की मदद से आपके उस कि आपने reality में वो चीज़ करी and for that उसकी वजा से आपके आगामी कर्म clean हो सकते है now you are ready for nat raja अभी nat raja के बारे में बताईए जो आपने कहा कि राजसिक रूप है और आपने कहा कि उनके statue से आपको कुछ सीख मिलती है हां मतलब क्या अब mark amman own करते हैं लोगों इसको बड़ा समझ रखाया कि autism कर रहे मतला गुसंय में tö अनन्द down적 का जातल है by Lisa में डांस कर रहे हैं वो हसते वए डांस कर रहे हैंくषी इतनी है कि control नहीं हो रहा है वह डांस कर रहे हैं लेकिन forms में जितनी पी चीज़ना का यह लग-अलग टांडव है वो अब सारे गुरु दिक्सा तांतरिक में ही होते हैं टांडव के नाम टांडव से कैसे आप चीज़े सेख सकते हो लेकिन जो नटराज है वो आनन्द टांडव सिंपल एक बेसिक टांडव जिसको हम सब जानते हैं सब के गरों में उनकी मूर्तिया अब होती है अगर आप उन्हें देखोगे तो उनके नीचे एक छोटा बॉना आदमी यानिकी ड्वाफ है जिसके उपर वो डांस कर रहा है जिसे अपस्मारा का अपोजिट होता है स्मरण स्मरण का अपोजिट अपस्मरण तो अपस्मरण का वो छोटा वड़ है अपस्मर तो स्मरण का मतलब consciousness और स्मरण का opposite अपस्मरण और अपस्मरण के उपर वो खड़े यानि कि अपस्मरण को दबा दिया यानि कि जो आप aware नहीं रहते थे वो चीज उनके पैर के नीचे डब गई और फिर वो bliss में डांस कर रहे हैं consciousness से डांस कर रहे हैं अब उस डांस के अंदर उनका एक पैर उपर होता है तो वो पैर जो उनका हमेशा जीत ने भी टांडव है उनमें एक पैर उनका उपर ही होता है तो वहाँ पर क्या हो रहा है कि आपकी एक साइड आड़िया फैमिनाइन साइड से पूरी एनरजी आपके स सारीर में ली जा रही है और दूसरी साइट से फिर से एक सर्कूट बनाई जा रही है आपने देखा है महादेव के फोटों से इंटरनेट के उपर होते हैं बहुत सारे योगी ऐसा करते हैं इसा क्यों करतें तो कुछ-कुछ meditation ऐसे होते हैं जहांपर आपको आपके सिर्फ इडा नाड़ी की ज़रूरत है या पिंगला नाड़ी की ज़रूरत है तो अगर आपका एक पैर उपपर होगा और अगर आपके राइट पैट पे खड़े हैं तो आपका पिंगला जो आपका जो पिंगला तो आप हाथ के नीचे लवा दो तो आपकी इडा ओपोजिटिट साइट के एक्टील हो जाएगी अगर यहां दबाओगे तो आपकी ऑेक्टीव तब अच्छे से काम करेगा अगर आपकी इडा नाड़ी एक्टिव है अपने नाक के नीचे हाथ रखो देखो कौन से सांस ज्यादा आ रही है कौन से नॉस्ट्रिल में से अगर आपको दिखता है इडा नाड़ी में से आ रही है और उस समय अगर आप गयत्री मंत्र करते हो तो वो ज्यादा effective होता है अगर आपको कोई intuition हो रहा है ये पार्ट है हमारे सास्त्रों का तो अगर आपके ही अडा नाड़ी से साहा रही है आपको क्या यह रियल है या नहीं है, will it be the reality और नहीं, तो आप चेक करो उस सण की आपकी अगर इडा नाड़ी काम कर रहे है और अगर आपको उस समय इंसिशन सॉरी, अगर उस समय आपको कोई भी चीजे अंदर से निकलती है, तो वो reality में होने वाली होगी, ये स्वर्योग है, इसको लोगों को बताना नहीं चाहिए, क्योंकि लोग इसको material way में यूज कर सकता है, ऐसा योग, जो बहुत simple है और लोग इसका use कर लेंगे, बिना किसी गुरू के वो है स्वर्योग, लेकिन ये knowledge सबको दी ही नहीं जाती है, इसी वजा से, तो इस प्रकार से हैं, तो वो आनन्ड टांडव जो है नत्राज का, उसमें अलग-अलग इस प्रकार के forms है, उनके हाथ में अलग-अलग objects हैं, जो अलग-अलग साधना को दरसाते हैं और कौन से side को active करके साधना करनी हैं इस प्रकार से 64 उनके different forms हैं, और बहुत सारे से टांडव हैं, वो सब public platform पे नहीं हैं, एक आनन्ड टांडव आपको देखने को मिलता है, so that's nut राज लेकिन main चीज है कि वो अपस मरा पे खड़े यानि कि now you are conscious दोस्तों कर ये वीडियो अच्छा लगा तो definitely हमारी playlist देख लीजिए, ऐसे ही वीडियो आपको वहां भी मिलेंगे और definitely TRS Clips Hindi को subscribe कीजिए